नमस्कार, मौहिनी की किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं राजमा की सबजी यह राजमा है, धाई सो ग्राम राजमा है जिसको मैंने अच्छे से धो कर साप कर लिया है और रात भर के लिए भीगो दिया था तो अच्छे से भीग गया है अब इसको हम उबालेंगे तो मैंने चार-पांच पानी से धोया था एकदम साब कर दिया था क्योंकि जब हम उबालेंगे तो इसी का पानी डालेंगे दूसरा पानी नहीं डालेंगे तो चलिए अब हम उबाल लेते हैं कुकर में तो यह मैंने उबाल लिया है देखिए अच्छे से उबल गया है और उबलने में मैंने 15 मिनट तक उबाला है और अच्छे से उबल गया है तो इसको अब हम एक भगोने में पलट लिया है यह देखिए पानी सहित पलटा है क्योंकि पानी मेरा साफ है इसी पानी को हम डालेंगे दूसरा पानी नहीं डालेंगे तो ये एकदम से उबल गया है अब हम ये देखिए तीन प्याज हैं और एक टुकड़ा अध्रक का है ये देखिए और चार-पांच कलिया लेसुन की है जो लेसुन की कलिया बड़ी है तीन हरी मिर्च है और एक टुमाटर है ये हम मसाली में डालेंगे और ये धनिया पत्ती है तो इनको हम पीस लेंगे प्याज, लेसुन, अध्रक टुमाटर सभी को हम पीस लेंगे में पेपला उसी में हम बनाएंगे राजमा को बोणों कड़ाई में बनाते हैं मगर हम कोकर में बनाएंगे तो कोकर गरम होने के लिए रख दिया है अब इसमें हम डालेंगे तेल तो तेल थोड़ा सा जादा ही डालेंगे सबजी से तो तेल मैंने डाल दिया है तेल गरम हो रहा है तेल गरम हो गया अब इसमें हम एक चम्मत जीरा डालेंगे तो जीरा चटक गया है अब इसमें हम वही लैसून प्याज अद्रक सब एक साथ पीस लिया था तो हम इसको डाल देंगे इसको हम चलाते रहेंगे लगातार चलाएंगे जिसकी जले नहीं और सुनहला होने तक हम इसको इसी तरह से पकाएंगे मीडियम आज में पकाएंगे ज़्याद़ तेज नहीं करेंगे और एकदम धीमा भी नहीं रखेंगे गैसको तो इस तरह का पग गया है, सुनैला हो गया है अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले यह देखिए पग गया है तो मसालों में हम डालेंगे यह दो चमच धनिया है, धनिया पाउडर और एक चमच लाल मिर्च पाउडर आदि चमच गरम मसाला और एक चमच हल्दी पाउडर तो यह सारे मसाले हम एक साथ डाल देंगे मसाले चला देंगे तो मसालों को हम थोड़े देर चलाएंगे क्योंकि मैंने पानी नहीं डाला है तो मसाले जले ना इसलिए हम थोड़ी देर चलाएंगे और इसके बाद टामाटर डाल लेंगे यह पिसा हुआ टामाटर है और हरी मिर्च एक साथ मैंने पिसा था तो डाल लेंगे इसको भी और चला देंगे और मसाला अच्छे से धीमी आज पर पकाएंगे मसाला अच्छा धीमी आज पर पकता है तभी सबजी स्वादिष्ट बनती है इसलिए हम धीमी धीमी आज पर पकाएंगे तो मसाला पक गया है अब इसमें हम उगला हुआ राजमा डालेंगे तो राजमा के साथ हम वही पानी डालेंगे जो उबाला था पानी तो उसी को हम डाल देंगे क्योंकि पानी साफ है और मैंने अच्छे से धो कर राजमा को बाला था तो वही पानी डाल दिया है और पानी इतना हम डालेंगे कि जितना मुझे पानी पसंद हो तो हमें तो थोड़ा पतला पसंद है किसी को गाड़ा पसंद होता है तो कम पानी डाले तो ये एक चमश नमक डाल दे रहे हैं नमक अपने स्वाद के अनुसार डाले अब हम इसमें दो सीटी लगाएंगे और ये राजमा गाड़ा हो जाएगा सारी मसाले पक जाएंगे और सबजी बढ़िया बन जाएगी गैस को हम तेज कर देंगे तो देखिए इस तरह का राजमा बन कर तयार हो गया है अच्छा सा बन गया है थोड़ा सा पतला है जो हम लोगों को पतला रशा पसंद है तो इसलिए मैंने थोड़ा पतला रखा है आपको जैसा पसंद हो वैसा पाणी डाले तो ये राजमा बन कर तयार है अच्छी खुसबू आ रही है इसमें हमने धनिया पत्ती डाल दिया है अब हम सर्व करते हैं तो हम इस कटोरी में सर्व कर रहे हैं देखी कितना अच्छा बना है यह देखी कितना अच्छा बना है अगर इस तरह से बना हुआ राजमा आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें सेयर करें कमेंट करें और सबसेक्राइब करें बिल आइकन जरूर दबाएं जिससे की आने वाले वीडियो आपको सबसे पहले मिले